तो कैसे हो आप तब डियर गाईज आज हम इस वाले लेक्चर में पढ़ने जा रहे हैं और समझने जा रहे हैं concept based on related speed या आपको पता होगा कि अलग-अलग exams में questions बनते हैं related speed पर training के related या race के related questions पूछे जाते हैं इसके relevance के अगर में बात कुरोगा तो काफी ज्यादा important यह रहता है आपके reasoning से भी ज्यादा maximum question इसी टाइप पर बनते हैं और mathematics में तो बनते ही बनते हैं अलग कि किसी exam में अलग से यह topic given होता है tennis पर बेसिट, race पर बेसिट या relative speed पर बेसिट तो let's get started को चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि यह relative speed होता क्या है तो relative speed मतलब हम relation, speed का relation देखते हैं relate करके चलते हैं दूसरी बॉइड के सब, for example दो trains चलते हैं, एक train की भी अपनी speed होती है, दूसरी trains की अपनी speed होती है, तो इन ही दोनों trains के concept को मिलाकर relative speed का concept बनता है, तो जैसके मैंने आपको पहले lectures में भी बताया है कि time बरापर होता है distance upon speed, speed बरापर होती distance upon time, and अगर मैं आपको कहोगा distance के equal होता है तो आप बोलोगी सरक time into speed speed into time will be equal to what distance, right, इतना मैंने आपको पढ़ाया था, तो अलग-अलग concept इसके भी फर्दर होते है, जैसे कि when train passes a pole or person, अगर कोई train चल रहे है, यह आपको क्या दिख रही है, यह train दिख रही है, तो यहां पर कोई pole है या कोई person है, कोई pole है या person है, तो अगर यह इसको पास करती है, यह अगर यह इसको पार करती है, तो उस case में distance क्या होगी, तो distance उस case में होगी जो लेनत है इस ट्रेन की जो इस ट्रेन की लेनत है यही तो डिस्टनस होगी यह तो डिस्टनस होगी यानि कि अभी आदमी यहां पे खड़ाए यानि कि यह एक एलेक्ट्रिकल पॉल है और यह कितना मोटा है इसको तो हम नेगलिजिबल मानते हैं इसको तो हम कंसिडर नहीं करते इस चीज़ इसकी मोटाई को हम कंसिडर नहीं करते हैं क्योंकि यह तो नेगलिजिबल के बराबर होता है बहुत कम होता है इसकी मोटाई अगर देखेंगे तो बहुत कम है तो अब यह ट्रेन इसको पास करेगी यानि कि इसका यह सिटाइटिंग पॉइंट है और पास कब करेगी जब इस तरीके से यह ट्रेन निकल जाएगी निकल गए ट्रेन और ये इसका एंड पॉइंट है तो यहाँ पे यह पर पो जाएगा उप मिला करेंगें तो कुल मिला कर आया l आप बोलोगी सर यह वाली distance यानि कि जो length है train की वही यहां पर क्या होगी distance होगी बोलो हाया ना इतना आपको समझ में आया कि नहीं आया आप बोलोगी सर हाँ जी तो distance इस case में होगी L क्योंकि मैंने length माई ही train की उसको मैंने लिखाया L उसको मैं नहीं लिखा है एल तो distance will be what length of train ओके तो इस case में अगर मैं बताओगा आपको speed किसके एकवल होगी तो आप बोलोगी sir train ने कितने time में train ने कितने time में खुद को पार कराई इस point से यान कि s will be l upon t ठीक है और अगर मैं बताओगा distance यान कि l, l किसके एकवल होगी आप बोलोगी sir speed of train into time taken time taken by train to cover the distance या to pass that pole या person ओके चलिए जी एक और question समझने की कोशिश करेंगे एक और concept हम समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर मैंने आपको समझाना है कि when train passes a platform अगर एक train pass करते है किसी platform को और example मैं यहाँ पर एक train बनाता हूँ आपको समझाने के लिए ठीक है यह मेरे पास एक train है एक train है तो इसके में चार टेर बनाता हूँ हाला कि गाड़ी के होते हैं train के नहीं होते बस आपको words पर नहीं जाना emotional को समझने के कोशिश करना है ते पर example मैं कहे रहा हूँ इस train की length है L1 कितनी है इस train की length है total length लंबाई है इसकी L1 अब इसके सामने एक पलेट फॉर्म है अब इसकी सामने इस for example यह मेंने एक पलेट फॉर्म बनाया है तो इसके उपर से इसको जाना है इसके उपर से इस पलेट फॉर्म के उपर से इसको जाना है यह मेंने एक पलेट फॉर्म बनाया है इस पलेट फॉर्म की length है L2 कितनी है L2 इस पलेट फॉर्म की length है यहां तो टो टोटल डिंस्ट नंस यहां पर कितनी होगżenia to Dix victims यहां पर हो गी नहां पर प्रेस्ट प्लस लegनeline आफ पाने यह इनिकि लेनद heart्रेन एलवन है और लैनद आफ्याइद फ़ार्म केथनी है अब्रूठ यह करेंके होगी बेटर टोटल कि attitudes इसका इसकेंस तोटल इतनी होगी है यह मैंने क्या बना यह मैंने ट्रेइन बनाइ और यह मैंने सबस्क्राइब भूत यह बीघन को अब देखो कितनी होते हैं जब्देन चला रहे हो या गंदी नजरू से सब्सक्राइब करोगे इस चीज़ को आपको पता चलेगा कि train का ये end जब इस end पे पहुंच जाएगा तो distance cover होई होगी कौन सा end पिछला वाला क्योंकि ये train इस डिरेक्शन में चल रही है ठीक है और पलेट फर्म तो रुका हुआ है यान कि ये point जब इस point पे पहुंच जाएगा तो इस तरीके से train और करते होगी इस तरीके से train आगे याते होगी है तो टोटल टिस्टरंस तो इतनी कावर होगी बात आई ऐसे तो कोई डिस्टनस है टोटल डिस्टनस कितनी एलवन पूलस एल्टू विल बीद डिस्टनस अगर मैं आपको बताऊगा कि टाइम कितना लएगा अगर मैं आपको बताऊगा कि टाइम कितना लएगा तो टाइम इस केस में लग जाएगा टाइम इस केस में लग जाएगा टोटल टोटल डिस्टनस डिवाइड़ बए इस सपीड यानि कि इतना टाइम लग जाएगा एक ट्रेन को पलेट फार्म को कम्प्लीट करने में या पास करने में ओके ट्रेन की प ceux खशे हम अब एक और कंसेफ्ट में आपको समझने की कोश्च करोगा यहाँ पर हमुज़ने की कोश्च करेंगे जब एक train पास करते है किसी moving person को अब यहां पर दो cases हो सकते है एक case ऐसा हो सकता है कि मतलब train है हमारे पास यह मेरे पास एक train है तो इसके होगे यह वाले वो और इसकी length है suppose L1 इसकी length है L1 अब यह person को पार करेगी ठीक है if her लास ऐसे suppose यह यहां पर परसन खड़ा है यहां पर संखड़ा है के और train की instruction यहां पर है और person की डिरेक्शन इस तरही के से हैं अगर person रुड़ हुंआ होता तो train को कुछ time लगता लेकिन person आभ रहा तो train को पो पार करने में time क्या लगे काम लगे की ज़्यादा लगेगा आप बलोगे sir obviously ज़्यादा लगेगा और कितना ज़्यादा लगेगा हलाकि distance तो इतने ही cover करने है train को अपनी लेन्च के बराबर distance पार करने है इस person से लेकिन person से तो दोड रहा है दोड़ रहा है उस केस में टाइम कितना होगा राबर होगा तो के टाइम बड़ाबर ह invece 4가지고 को खोगाई दिस्रान यानिकी एल डिवाइड़ वkeit रैंब माइनस सफिट परसंगी एब भी तो इक्वाइड को ज्रीए से ज्टा फारेंब विमान लेताहीं एस्वाण speed में माला लेता हो train की S1 और speed of person की माला लेता हो में S2 तो कितना आ जाएगा S1-S आप बोलोगे सर क्या ही जुरूरी है S1-S2 करना मैं बोलोगा हंजी क्यों? क्योंकि train की speed जुरूरी ज्यादा होनी चाहिए person की speed से आदरवाइस वो तो उसको पकेड़ी नहीं पाएगी ठीक है ना? वो तो side नहीं ले पाएगी ने इस person को बहता रही ही समझ तो मैं लिख होगा wire wire S1 is greater than S2 ठीक है? इस speed of train is greater than speed of person ओके? चलिए एक और case बनता है एक और case बनता है एक और case कया बनता है? कि अगर opposite direction परसन आता होगा person मू कर रहा होगा opposite direction में कि में? opposite direction में इस तरीकी से in opposite direction दोनों train और person opposite direction में चल रहे है for example ये मेरी train है ठीक है ये मेरी train है और ये हमारे पास एक person है यह हमारे पास एक person है train जा रहा ही इस direction में person आ रहा है इस direction अब person अगर रुका होता तो suppose train को कुछ time लग जाता इसके पास पहुंचने में लेकिन person अब इस train की ओर आ रहा है और ये भी दोड़ रहा है train भी जा रहा है अब उस direction में तो time obviously कम लग जाएगा ठीक है और कितना time लग जाएगा इस case में जो time होगा वो होगा कितना होगा l divided by s1 plus s2 s1 plus s2 s1 speed की है train की है s2 speed की है person यह बेटा concept this is the golden concept that you need to understand robot application ratification करके formulas को याद मत रखो इस तरह की से logically आप समझोगी तो हर एक चीज crystal clear हो जाएगी और ज्यादा रटा मारना नहीं पड़ेगा ओके चलिजे अब मैं एक और concept आपको यहाँ पर समझाने के कोशिश करोगा चलिए अब हमारी पर दो ट्रेनर्स होंगी क्या होंगी दो ट्रेनर्स होंगी वह एक दूसरी को पास करेगी अब यहाँ पर भी दो केस बनते हैं ठीक है एक होता इन सेम डिरेक्शन एक होता है अगर दोनों ट्रेनर्स एक दूसरी के सेम डिरेक्शन में चलती होगी ठीक है इस एक ट्रेंशें और में यह दूसरी में हमारे पास दुस्थ है एलवन इसकी ऐन थे और इसकी लेंग ल्टू इसकी लेंग ल्टू अयल तो बस गेहराई सामझने के कोश्च करना अब अगर यह सेम डिरेक्शन में चल रहे है अब अगर यह क्या चल रहे है सेम डिरेक्शन में यह ट्रेन भी यहां पर चल रहे है यह ट्रेन भी इस और चलती है तो डिस्टनस कितनी होगी इस दोरान इस जर्णी में जो टोटल डिस्टनस होगी जो टोटल डिस्टनस होगी कावर करनी होगी train को एक ट्रेन न्यक्त ट्रेन के दूसरी ट्रेन ट्रेन होगी ल्वन नुट लम्बाई यह एक दूसरे कुट पारकब करीगी जब इस ट्रेन का यह वाला पॉइंट तक पहुँच जाएगा तो ट्रेम्ध इतनी कावर को बताऊगा कि इस journey में इस process में time कितना लग जाएगा ठीक है तो आप बहुता हम बराबर होता है distance distance कितनी है L1 plus L2 L1 plus L2 distance और speed speed क्या होगी speed क्या होगी ठीक है तो अगर यह train रुक होती तो यह train इसको पार करती लेकिन यह train तो चल रही है तो पार करने में थोड़ा सा टाइम लागेगा और कितने जादा कितनी स्पीड इसकी होनी चाहिए यहां पर रिलेट्व शिपीड हमें लेनी पढता है रिलेट्व शिपीड मतलब S1-S2, तो इसकी speed, वो क्या है? S1, और इसकी speed है, और इसकी speed है, कहने का मतलब है, यहां पर S1, ज्यादा होगा S2 से, ठीक है? पहली train की speed, दूसरी train से ज्यादा होगी, तब ही तो वो उसको पार कर पाएगी, और्वाइस वह उस maltी पाइगी край अगरर इसकी सिमामेगी इसकी सब्सक्राइब पसको तो कभी पीछे छोड़ेगी टेहिंगे को क्या होता है कि अगर इस ट्रेन के सपीर सब्सक्राइप होर और इस ट्रेन के सब्सक्राइब समय और चाहिए है ये भी तो आगे चल रहे है अगर आगे चल रही है तो टाइं पर ज्यादा लग जाएगा और कितना लग जाएगा सबन माइनस तून टाइम इतना लग जाएगे इस केस में यह आपका आंसर हुएगा तो अब दूसरी anticipation यहां भनती है क्या होगा अगर यह दोन्य harness अप सब्सक्राद नौज प्रेइंचन में चल रही होंगगे तो मैं लिकंगा यहां पर इन इन आपोजिट डेरेकशन अगर दोनों ट्रेन अपोजिट डिरेक्शन में चल रही होगी तब क्या सीन होगा इन ट्रेन इसकी साथ तब क्या सीन होगा बस वह से में समझाने की कोश्च करोगा यह हमारे पास एक ट्रेन है ठीक है और यह मेरे पास दूसरी ट्रेन है यह मेरे पास दूसरी ट्रेन है कुछ मगज में आ रहा है कुछ इस ट्रेन की सपोज लेन्थ है L1 और इसकी है L2 और इसकी सिपीड है इस ट्रेन की सिपीड है S1 और इस ट्रेन की सिपीड है S2 है एक है सब्सक्राइब ऊकई दोनों एप अपोज़ट्ट डिरेक्शन में चल रहे हैं दोनों क्या चल रहे हैं रहए है मैं हम अगर कहोगा तो वह आप लोगшी this total distance will be what L1 1 plus L2 okay अगर मैं बताव कि कि time कितना लग जाएगा इन दोनों के एक दूसरी को पार करने में time लग जाएगा time लग जाएगा total distance यानिकि L1 plus L2 divided by S1 plus S2 कि क्योंकि opposite direction में जब ही आएंगे इनकी speed और होगी इनकी speed बालेंट पार करने की कोशिश कर रहे हैं यह ट्रेंट बार न करने की कोशिश ही तो इस केस में दोनों एक दूसरी की नजदीक आ रहे है कोशिश कर रहे तो पुलस आ जाएगा यहां पर मतलब एक दूसरी से दूर जाती होगी ट्रेन आप दोड़ रहे उसके पीछ और वो भाग रहे बाग रहे तो उसमें S1-S2 होगा ठीक है और यहां पर S1-S2 का कोई concept नहीं है कि सब्सक्राइब किसकी ज़्यादा होनी चाहिए किसकी काम होनी चाहिए तो ऐसा कोई लाजिक यहां पर उससे कोई फारक पड़ेगा नहीं किसी की काम हो किसी की ज्यादा हो उससे क्वेश्चन पर फारक नहीं पड़ेगा चलिए मुझे उमीद है इतना आपने समझा अब लास्ट का एक और लाजिक मैंने पकड़ के आपके सामने लाया है तो इसको हम स करेगी किसी परस्ट को लेकिंगर दूसरी ट्रेंड मैं बेठा हुआ है तरेमें लेक्सराइब कारना लेकिन किसको करना पार ट्रेंगों करना की परसंगों करके आप शनबोकर सर किसी परसंगों करना है ऑग्सांवार एक्वारोजगं यहान परसंगbuilding को करना एक میں का MP's ब्य यह वह कॉश्चन धोड़ता है इस लिए कभी कभी एक्जामनर यहां पे देता है, यहां पे अगर मैं देख हुगा गंदी नजो थे आगर आप देखोगी इस चीज़ को तो डिस्टन से तो यहां पे तो होगी है, यहां पर यहां में कहोंगो टोटल डिस्टनस जो टोटल डिस्टनस होगी यहां पर वो होगी सिर्फ और सिर्फ एलवन होगी क्योंकि मैंने क्या बोला परसन की कोई डिस्टनस नहीं होती है परसन या पॉल की या किसी यहां पे पहुंच जाएगा सिटर्क में यह वाला यहां पर पहुंच जायेगा और आप आपने समझा तोटल डिस्टंस क्या है यह Pork वान है टोटल डिस्टंस एस ऐल वन राइट तो डिस्टंस अब यहाँ यहां पे 2 दो बनता है एक बनता है कि time यहां पर लग जाएगा time यहां पर लग जाएगा total distance l1 divided by s1-s2 ठीक है S1-S2 यह कब होगा जब दोनों ट्रेन्स क्या होंगी सेम डिरेक्शन में चल रही होगी सेम डिरेक्शन में चल रही होगी अब आप यहां पर S1 आपको पता है train of speed यह वाली train की है ठीक है इस train की speed है और L, S2 कैए speed of person और speed of this train एक ही बात तो है जो इस train की speed है वो तो person की हुई क्योंकि person इसमें बेठा हुआ है ओके सो दूसरे case में अगर अपोज डिरेक्शन में चल रहे होंगे तब time कितना लग जाएगा तब time लग जाएगा total distance यानि कि L1 है L1 है या L आप मान लो ठीक है दोनों trains आपस में क्या चल रहे होगी अपोजिट डिरेक्शन में होंगी क्या होगी अपोजिट डिरेक्शन में होंगी Are you getting my point? अब इतना आपने समझा ना बस इतने ही pattern पर इतने ही types पर अलग अलग questions बनते है अब हो सकता है वहाँ पर वहाँ पर सकता है वहाँ पर सकूट हो पर सन हो है दो रेसर हो एकलीट हो ट्रेन का बदले लेकिन concept यही है concept यही अपले होगा चलिए बनाए यह वाला question अब क्याता है In how much time a 200 meter long cross long train cross a person if the speed of train is 10 meter per second 10 meter per second कहता है कितने time में एक train की length है 200 meter वह एक cross करेगी एक person को और train की speed इतनी है 10 meter per second तो चलिए दीरे दीरे में आपको यह question समझाता हूं कि बाग एक question हम हवाई में फिर उड़ा देगे तो यह train की जो length है वह है 200 meter कितनी है 200 meter इस train की length है इस train की length है 200 meter और यह person suppose यहां पे खड़ा है यह person यहां पे खड़ा है रुका हुआ है यह इदर आ रहा है न उदर जा रहा है रुका हुआ है परसन रुका हुआ है इसको cross करने और जो इसकी speed है जो इस train की speed है वह कितनी है 10 meter per second 10 meter per second इस train की speed है तो मैंने आपको क्या बोला कि इसकी distance हम negligible zero मान लेते है तो total distance जो होगी वह कितनी है इतनी है 200 meter 200 meter यह हमारे पास total distance राइट तो चलिए अब time किसके equal होता है time किसके equal होता है तो आप बोलोगी सर यह तो कोई पूछने वाली बात ही नहीं है time बराबर होता है L1 यानकि speed length of train length of train divided by speed यानकि distance upon speed distance upon speed distance कितनी है आप बोलोगी सर 200 meter 200 meter और speed कितनी है 10 meter per second 10 meter per second तो आंसर कितना होगा यह काट गया यानकि 20 seconds 20 seconds इस question का answer option number third easy सा question है easy level का question था मुझे उमीद है कि आप सबोने इस question को मतलब 10 seconds 5 seconds में बनाया होगा चलिए एक और question बनाते हैं बनाई यह वाला किता है in how much time at 280 meter long train crosses a pool if the speed of train is 63 km per hour 63 km per hour और और देखो बाइस आप यहां पर यह मीटर में यह किलो मीटर पर आवर में यह किलो मीटर पर आवर में यह कि इसको हमें मीटर पर सेकंड में मीटर पर सेकंड में तो हम क्या करते हैं हम मल्टपलाई करते हैं फाइव अपन 18 से हम क्या करते हैं मल्टपलाई करते हैं ही से मुल्टिपला करते किसको करते ही जुद किलोमेटर पर हुगे उसको फिर क्या है अब लोगे चिसर है तो हमें कितना लग जाेगा हमें निकालना क्या हुआ मीटिकीर लिध्यूर मिट्र तो इसको हम Перचेंजुरते इनके 5 upon 18, 5 upon 18, बस इतना ही करना होता है, यह पूरा का पूरा यहां पर पहली काटना नहीं होता है, तो इस तरही किसे करो, एक ही सिटप में, कम से कम सिटप में questions को सालो किया करो, ठीक है, बस अब यहां पर calculation वाला part है, तो बात खतम हो जाएगी, है न, होगी कि नहीं होगी, कैसे देखो, 97, 63, और 92, 18, और यह दो उपर चला जाएगा, ठीक है, तो उपर क्या आजाएगा, 280 into 2, और नीचे आजाएगा, 7 into 5, 7 into 5, यहां से यह भी कट जाएगा, देखो, 7 चुका, 28, और 0, ठीक है, 5, 8, 4, 8, 2, 16, तो कितना आजाएगा, 16 seconds, 16 seconds, इस question का answer है, option number second, calculation वाला पार्ट है, बस, बात खत्म, अब यहां पर मैंने कैसे किया, तो चलो एक वारी में बताता हूं, क्योंकि दुबारा मुझे फिर बोलना नहीं पड़ेगा, ठीक है, तो यह है, 280, बड़ा divide, और नीचे है, इस तरीक से, 63 into 5, divided by 2, ठीक है, तो इसका rest protocol होता है, इसका rest 63 into 5 नीचे, वही तो मैंने किया, वही तो मैंने किया, ठीक है, यह 2 ऊपर चड़ाया, बात आई सामझ, बात आई सामझ कि नहीं आई, यह calculation वाला पार्ट है, इसलिए मैं आपको कहता हूं, आप 8th standard तक का मैंस पढ़ किया आजो, फिर मुझ से सिको 100% सिकोर कराना मेरी guarantee, चल ठीक है, distance बराबर होगी, यहाँ पे length of train, length of train, होगी के नहीं होगी, आप बोलोगी सर हंजी, length of train बराबर होगी, यहाँ पे distance, और distance किसके एकवल होती है, और distance मुझे बताई किसके एकवल होती है, आप बोलोगी से distance बराबर होती है, speed into time, speed into time, होती के नहीं होती है, पिछले चार लेक्चुर्स में आपको यही बात समझा रहा हूं अगर आपको अभी भी पले नहीं पढ़ रहा है फिर मत पढ़ो तो सिपीड कितने है आप बोलोग सब्सक्राइब 75 किलिमेटर पर आवर 75 किलिमेटर पर और और हमीं मीटर उसमें बताना है तो हम क्या करेंगे इसको मी कितना है 18 seconds 18 seconds बस इतना ही तो था इतना ही तो था अब देखो यह 18 और 8 खतम हो गया तो बचा किया वहां पर 75 इंट फाइव पांच पचे पचिस दो केरी पांच सथी पैंटिस तो दो होगी सेंटिस तो कितना होगे 375 मीटर 375 मीटर इस दे करेक्ट आंसर और इस क्वेस्ट कितना आसान क्वेस्टन है टुचे लेवल की क्वेस्टन है चलिए बनाए यह वाला क्वेस्टन इता सपीड आफ ट्रेन इस 88 किलोमेटर पर आवर वाट टाइम विल इटेक टुक्रास पलेट फार्म 180 मीटर लांग इव दे लैंस अप ट्रेन इस 150 मीटर बस उच नहीं करना है मैं आपको बता रहा हूँ यह मुझे निकालना है टाइम यहाँ पर टाइम किसके Straight Nine होता है जो अपन सिपीड डिस्टन्स अपन सिपीड है कि नहीं आप वोलोगी सब्सक्राइब है तो डिस्टनस कितनी कावर करनी होगी एक तो पलेट फार्म की डिस्टनस 180 मीटर और एक स्ट्रेन की डिस्टनस जो कि है 150 मीटर उप कितना होगे 180 180 plus 150 तोटल डिस्टंस और सिपीड क्या है यहां पर किलोमेटर पर आउर में है ठीक है वह सकता है टाइम सेकंड में हो इसलिए हम क्या करेगी इसको चेंज करेगी 88 है इसको चेंज करेगी मीटर पर सेकंड यानकि 5 डिवाइड वे 18 से हमने यहां पर भी माल्टिपलाइ करना प 330 हुए कि नहीं हुए आप लोगिसर हां जी और एंट यह 18 उपर चला जाएगा 18 और नीचे क्या रहा नीचे रहा 88 इंटो 5 आप आप अगर करता है तो मैं करता है ऩो नहीं करता है तो मत करके 11 888 उसक् Bennett यहांपर जिस जा जायेगा 30 शाह और अगर किस से कटता है तो काटो हाँ जी कट रहा है देखो छे का या छे छे ती या नहीं यह तो आठ है नीचे तो छे इसी तरी किसे रखो हुँँ दो चुका आठ वेसे कट जाएगा अठरा छे कितना होता है आठ छे अटालिस चार केरी खेक है छे ती चार होगे दस एक तो आठ बटे आठ चार से कट जाएगा तो बात खतम चार से कट जाएगा बात खतम चार दूनी 8, 2 यहां, 4 साथिय 28, 4 दूनी 8, कितना लग जाएगा time? आप बलगे से 27 बटे 2, यंकि 13.5 seconds, टाइम लग जाएगा, यंकि options का होना ज़ूरी होता है, मैं टिक और देता है, देखती है, तो यह इसका time लग जाएगा, कितना? 13.5 seconds, calculation खुद देख लेना इसमें गलत मत हुआ होगा कहीं पर बाकी तरीका यही है चलिए एक और question बनाए यह वाला question केता है length and speed of train A is 100 meter and 40 meter per second length and speed of train B is 200 meter and 30 meter per second in how much time train A will cross train B if both trains moving in same direction same direction में क्या होता है चलिए जी same direction में अगर मुझे time निकालना होगा अगर मुझे time निकालना होगा same direction में क्या होता है आप बोलो sir L1 plus L2 यानि की length of first train यानि की total distance इतनी होगी divided by same direction में हो रहा है S1 minus S2 यह concept होता है कब जब हम same direction लगाएंगी ठीक है किस case में same direction जब इनकी direction same होगी यानि की एक दूसरी को pass करना चले अब values रखते है तो time कितना लग जाएगा L1 L1 यानि की length of first train वो कितनी है length and speed of first train is 100 meter और speed इतनी है 100 meter है first train की length and second train की length कितनी है 200 meter divided by first train की speed कितनी है 40 meter per second यानिकी 40 minus second train की speed कितनी है 30 meter per second यानिकी 30 ठीक है कितना लग जाएगा अब time 100 तो 200 होगे 300 divided by 40 में सी 30 गए तो 10 time कितना लग जाएगा time therefore therefore time लग जाएगा 30 seconds 30 seconds 30 seconds time लग जाएगा and this is your correct answer इसके options नहीं है मेरा पिछला वाला यह content है अच्छे questions थे तो इसलिए मैंने यहां पर ले लिए चलिए बनाई एक और question कहता है a train running with speed of 82 km per hour crosses a 250 meter long platform in 27 seconds find the length of train length of train हमने बतानी है यह देखे बेटा यह हमारे पास से लेंस है train की इतनी है यह हमारे पास लेंस और पलेट फर्म हमारे पास कुछ स्टरीके से है कि यह हमारे पास कोई फॉर मेर इसको यह काप्र का इसका वन के मीटर है टो हंडर्ड़ फिप्निंटर इतनी होगी हमारी meansista यहाँगी हमारे पास better total Course 52 कुछ करेगी सिंपल सा लोजिक लगाएगी ना कुई फार्म लागाएगी ना कुछ कुछ लगाएगी ठीम आपने तो हमने हमें निकालना है हमने ठीम थे लानत नहीं थे लानत अमने टाइम नहीं निकालना हैता हमारे पास ग्योन है लेनत् निकाल लें ट्रेन की तो मुझे पता है वही फार्मुला है कि टाइम बडाबर होता है इसके एक वार डिस्टनस अपॉन सिपीड डिस्टनस क्या है हमारे पास ऐल वन पॉलस 250 अपन सीपीड किया है ऐटीव किलोमेटर पर आवर और टाइम कितना है हमारे पास 27 seconds 27 seconds यहीं तो concept है बस बात यहां पर खतम होगी बात यहां पर खतम होगी कैसे खतम होगी अब देखो क्योंकि हमें time seconds में हैं तो kilometer per hour यहां पर speed है तो इसको हमें convert करना पड़ेगा meter per second meter per second में convert करने के लिए हम क्या करेंगे और कुछ नहीं करना है बस अब यहां पर क्या बची calculation ही तो बची अब यहां पर क्या बची जो बची वह बची सिर्फ और सिर्फ कालिकुलेशन है कि कुछ और है बताईए चलो ठीक है आप calculate करो इसको easy है calculate करना यह चला जाएगा 41 टाइमस दो से और यह चला जाएगा 9 टाइमस तो उपर क्या आ जाएगा उपर आ जाएगी इस तरीकी से में लिखूगा अब 27 is equal to L1 पूलस 250 है ना इंटू में चला जाएगे यह नीचे वाला 9 और डिवाइड में नीचे क्या जाएगा 41 इंटू 5 अब देखो कलाकारी कैंशी काटने होती है तो हलाकि मैं यहीं पर आ इसको काट सकता ता यहां पे नए सिक बार और नू सी यह चाहिला जाएगा तीन को नो टिय सताइस नउटिया 27 यह यह रखान हो गया तो अब्लकी यह खत्म और आप यहां पर इसको सालोखके हो ठीक है तो नीचे पांच के पांच पांच के बीस यान कि 205 नीचे आ जाएगा 205 इन दोनों का प्रड़क्ट प्रटीवान इंटो फाइव ठीक है तो दोसो दोसो के तने होगी 600 615 यान कि मैं लिख सकता हूँ क्या क्या में इस तीन को इसके सब मल्टिप्लाइ किया वह बराबर होगा एल पुलस 250 250 तो एल यान की लेंगत आफ ट्रेन वह कितने होगी आप बोलोगी सर्फ 615 से सब्ट्रेक्ट करना पड़ेगा 250 वह ही इसका आंसर होगा ठीक है पांच में से जिरो गए तो पांच और यह ग्यारा में से पांच गए तो छे और फिर यहां पर पांच में से दो गए तो थीन 365 मीटर इस दे करेक्ट आंसर और डैट विल बीदे लैन अफ ट्रेंग पस एतना सा करता था कुछ नहीं ना इसमें ज्यादा कालिकुलेशन है ना कुछ है फिर पुर स्रिप डिपन करेगा आपके स्पीड पर और आपके सुचने के नजरीए पर वेजित अगर डॉप्शेन होते साथ यह पूरा कैल्कुलेट ना करना पड़ता हम एसली इसको टिक करते आप्शों इसको रहके हम इसको टिक कर लेते हैं और बुला अले एक और कोश्ट्टन बना बताईं यह वाला क कि तरेन आफ्लनेश 210 मिटर इस राइनिग एच सिपीड आप डिस ए मैं इस राइनिग आड़ इस इन अपोज डिरेक्शन इन वाट ताइम मैं विल क्रॉस दे ट्रेन बस वही इंड आप यहां पर ट्रेन और पर्सन आपोज डिरेक्शन में चल रहे हैं ठीक है रहे हैं वह प कालना है सो टाइम बराबर होगा डिस्टनस कितनी है 210 मीटर लेंग अप्रेंट डिवाइड़ और यह अपोजिट डिरेक्शन में है ठीक है यह अपोजिट डिरेक्शन में तो क्या होगे नीचे चैनल पूलस ड्वास टू एस रून यानश्ट ट्रेंन की स्पीड और आश्ट यानिके इस आदमी की स्पीड तो कितना होगे 45 और नाव कितने हो गई 54 किलोमीटर पर आवर लेक्न हमने इसको मीटर पर शेकंड में चेंज करना क्युकि उम्काल करें पटाइम तो हमारी पास स ओपर 210 है, और नीचे कितना है, 3 पचे 15 है, ठीक है, बस, बस, काट डो अब इसको, इसलिए ये काट जाएगा, मेरी ख्याल से, ठीक है, 15 कई 15, 15 कई 15, और 15, 6, ये हो गया 60, और 15, 60, 14 seconds, ठीक है, कितना, 14 seconds, 14 seconds is the correct answer, option third, option number, third, बात आ रहे ही, समझ मैं क्या कर रहा हूँ, चलिए, एक और question, बनाओ, बनाएए, क्याता, a train of length 175 meter cross another train of equal length, running in opposite direction in 10 seconds, if speed of first train is इतनी, find the speed of second train, बस, कुछ नहीं करना है, मुझे पता है, time, time यान की 10 seconds है, time 10 seconds है, तो time बराबर होता है, distance upon speed, distance अब कितनी, दो trains आपस में चल रहे हैं, और दोनों की लेनत, 150, 150 meter है, वो कितने होगे, 150, जर्वी 2, दो जर्वी 153, सीधा में वेसी लिख सकता था, डेर्ट होगे, 325, पेचिस होगे, 50, यानिके, 350, 350, और नीचे, नीचे कहता है, कि एक train की speed इतनी है, क्योंकि यह opposite direction में है, तो एक train की speed is 62 km per hour, 62 km per hour, meter per second में हमने बतानी है, क्योंकि कोई मसला नहीं है, meter per second में हमने बतानी है, 62 km यह है, per hour, meter per second, 5 divided by 18, और इसकी, इसको add करना है, किसी दूसरी train से, suppose में नहीं वो x माल लिए, अब आप देख सकते हो, कि 10 seconds में अगर यह इसको power करता है, तो यह 0 से यह 0 कट जाएगा, यह 0 से यह 0 कट जाएगा, है ना, तो चलिए, अब हम इसको solo कर सकते हैं, तो कैसे करेगे, यह आ जाएगे नीचे 9, और यह आ जाएगा 31, तो इस तरीके से, 62 into 5 divided by 18, यह इसके साथ, plus x, इसके साथ multiple है, 1 is equal to 35, is equal to 35, बस बात खतम हो जाएगी, यहां, बात खतम हो जाएगी, 5 के 5, 5 सती 35, है ना, 5 के 5, 5 सती, 35, चलिए, हम कर लेते, और यहां पर यह 31, और यहां पर यह आ जाएगा 9, ओके जी, तो यह क्या आ जाएगा, 31 plus x divided by 9 नीचे है, is equal to 7, यह साथ यहां पर चला जाएगा, 7, 9, 63, therefore x is equal to 63 minus 31, कितना आ जाएगा, 3 में से 1 गया तो 2, 3 में से 3 गया तो 32, अब options पर depend करता है, कि वहां पर answer क्या होगा, तो मुझे मिला answer 32 meter per second, यह वहां पर जो option होगा, उसको tick करेंगे, ठीके, चलिए जी, next question, बनाएए, क्याता है, a train of 150 meter long, takes 30 seconds to cross a bridge of 500 meter long, how much time will that train take to cross a platform 370 meter long, क्याता है, कोई train है और इसकी length है 150 meter, 150 meter इसकी length है, क्याता है, यह किसी bridge को cross करता है, और वो bridge कितना लंबा है, ठीके, यह bridge है, B-R-I-D-G-E, और यह train है, यह train, यह इस bridge को cross करते है, यह इस bridge को cross करते है, जिसकी length है 500 meter, 500 meter इसकी length है, यह इसको cross करते है, कितने time में, 30 seconds है, 30 seconds, ठीके, कितने time में, 30 seconds, कहता है, कितना time इस गाड़ी को लाएगा, इस train को, 370 meter long पालेट फर्म को cross करने में, यानि कि, बेटा, हमें यहाँ पर क्या निकालने है, speed निकालने है, हमें यहाँ पर speed find out करनी है, तो speed of train में बताऊगा, speed of train में बताऊगा, तो आप बताऊगी, सर्फ total distance कितनी है, थाड़े 600, upon time, कितना लग जाएगा, 30, तो यह होगी, speed of train, 6D, 5, upon 3, तो अब यहाँ पर यह क्या कह रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर हमें कह रहा है, कि, पलेट फर्म, पलेट फर्म की लैनित इतनी है, तो उसको पार करने में कितना टाइम लग जाएगा, ठीक है, बस करते है, तो टाइम, अब हमें निकालना है, तो टाइम बराबर होगा, तोटल डिस्टन्स, अब तोटल डिस्टन्स चेंज होगे, क्योंकि अब ब्रिज नहीं है, अब क्या है, ट्रेन और पलेट फॉर्म, वन फिप्टी पुलस थी सावंटी, यह इतनी डिस्टन्स, वन फिप्टी पुलस थी सावंटी, अब आपन स्पीड, स्पीड कितने है, 65 अब आपन थी, अब ऐसे नहीं करने बेठना, इसको काट ना है, 65 बस, यहां से यह अब क्वेश्टन खतम हो चुका है, कैसी 5 से काट एगे, 5 इंटो 1365, और 5 इंटो 842 यहां, और 5 फॉर, 5 इंटो 4, ठीक है, बस देख लेंगे, अगर यह इससे कट जाता है, 65, 65, 68, 63, नहीं कटेगा, यह यहां पे, एक्चली 520 है, यह यहां पे 520 है, ठीक है, तो, पाइचदा है, 50, और, पाइच चुका है, बस, अब यहां पे आप कर सकते हो, देखो, 13, 8, 8 से, और 8, जर्वे, 3, कितना होगे, 24, 24 सेकंड इस क्वेश्टन का करेक्टा हो, अब नेक्स्ट क्वेश्टन है, हमारे पास, आपको दिख रहा होगा, कि ए ट्रेन विच सिपीड आफ 80 किलोमेटर पर आवर, प्रॉस्ट जपूल, इन 18 सेकंड, इन 18 सेकंड, देन इन हाव मैच टाइम, इस क्वास अनदर सिटेशनरी ट्रेन, यानि कि रुकी होई ट्रेन, उसकी लेनथ 25 परसेंट ज्यादा है, पहली वाली ट्रेन की लेनथ से, तो कहने का मतलब इसका सिंबल सा है, कि मैं आपको समझाने के कोशिश करोगा, क्याराई कि ये एक ट्रेन है, ये चल रही है, इसकी लेनथ हमने पता नहीं है, लेनथ हमें पता नहीं है, कि ये पोल को, ये यहां पर पोल है, ये इसको परार करती है, इसकी लेनथ हम निकाल सकते है, लेनथ इसकी निकाल सकते है, L1 बराबर होगा, यानि कि डिस्टनस बराबर होगा, तो इसको सेकंड पर सेकंड में चेंज करेंगे तो कितना आ जाएगा है टीक है इंसकी लेंट किटनी आ गई पांच अठे-440, 400 मीटर, 400 मीटर इसकी लेंग था अगी, अब कहता है कि इसको अगर पार करना होगा दूसरी ट्रेन को, यानि कि आप इस ट्रेन की लेंगत है, कि इतनी 400 मीटर, इस ट्रेन की लेंगत है, 400 मीटर, यह है इस ट्रेन की लेंगत, अब इसको दूसरी रुकी तो उता स्टाओ तो पॉ यान की इस लांड़ की लांट है 500 मीटर और जल रही है तो इस ट्रेंड को युक का तायम不 पार करने में तो टाइम बराबर होगा टाइम बराबर होगा डिस्टनस टोटल डिस्टनस छार सो फ़ोगा एन आ सुanska नउस है ठीकर अपन सभी डिस्टनस अपन सभी और सिम्पीड क्या है इस ट्रैंड की मिका इसकी स७ी मत यह हे एकटी इन टुं फॉपन एटिं काय 的ॹ्फ ऺए इन टुस्हाइटण चला जायेगा इस तरीक आप देखो一直 0 इस तरीके से हैं तो यहां पे दो नवे अठारा और दो दूनी चार तो नाइन इंटो नाइन कितना हो गया 81 अपान टू 81 अपान टू का मतलब कितना हो गया 40.5 सेकंड 40.5 सेकंड तो चाल साड़ी चाली सेकंड इसको टाइम लग जाये को ऑप्शन सी थोड़ा से कलिकुलिटी क्वेस्टिन था लेकिन एक सार नहीं था कि आप नहीं बना सकते इफ योर कॉंसेट्स और क्रिस्टल क्लियर चली नेक्स्ट बनाईए यह वाला क्याता है तू ट्रेन्स हेविंग लेनाथ 200 मीटर और 300 मीटर ग्रास एन एलेक्ट्रिकल पूल एलेक्ट्रिक पूल इन एट सेकंड एन तोल सेकंड रस्पेक्टिवली एन हाँ मच्ट्रिकल पूल को एक ट्रेन पार करते इतनी सेकंड में और ट्रेन की लेंथ भी हमें गिवन है एक दूसरी को वह अपूस्ट डिरेक्शन में अगर चलेगी तो कितने टाइम में वह पार करेगी तो सबसे पहले मतलब हमें इनकी सिपीड निकाल निकालने कितना होगा तो आप बोलोगी सब उसकी लेंथ है 200 मीटर यह होगी डिस्टनस और टाइम कितना है आठ सेकंड तो कितने आ जाएगी इसकी सिपीड तो अगर कटता है काट और नहीं कटता है मत कट तो आठ दूनी सोला आठ दूनी सोला तो चार यहां तो आठ पचे चालिस कि इसकी स्पीड आगंड़ ट वांटिफान पर सेकंड पहली ट्रेंट की सिपीड और दूसरी की सिपीड मोझे — बताइए कितनी हैBack है टोटल डिस्टनस पावर होगी 300 मीटर और कितने टाइम में 12 में इसकी स्पीड कितने आगे बारा दूने होगे 24 बारा दूने होगे 24 और यहां पे 6 12-15 25 मीटर पर सेकंड इसकी स्पीड भी इतनी है यह अगर एक दूसरी को अपोजिट डिरेक्शन में चलेगी यान कि एक ट्रेन इस तरीके से यह अगर अपोजिट डिरेक्शन में चलेगी तो टाइम कितना लग जाएगा यह अपोजिट डिरेक्शन कितना लग जाएगा आप लोग से टोटल डिस्टनस यान कि टाइम बराबर होगा टोटल डिस्टनस कितनी दो सुट तीन सो होगे पांच सो डिवाइड पर रिलेट्व स्पीड इसका एड यान कि पचीस पचीस होगे पचास मीटर पर सेंट तो जीरो से जीरो कट जाएगा तो कितना लग जाएगा टैन सेकंड तैन सेकंड इस दे क्रेक्ट आंसर फोड़ आए यह वाला बने ट्रेन ट्रेन अस्था एल टू एट शिक्स एयम एड दे सिबिद आप 60 केलोमेटर पर आवर और ट्रेन बी शिटर्टे पांद ट्रेन एट्स भाला क्वेश्टेंस सिंपल सा यह बैस कि लिए अपोजी डिरेक्टैन में चाल रही है एक ट्रेन इतने टाइम पर निकली और दूसरी ट्रेन इतने टाइम पर निकली तो हमें बताना है कि यह कितने बज़े एक दूसरी को प्रास करेगी लेकिन यहां पर डिस्टन्स का है कि यहां से चलेगी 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 और साथ बज़े दूसरी ट्रेन निकलेगी निकली यहां से निकलती और यह अपोजिट डिरेक्शन में चलरहये दूस्री ट्रेन यहां निकलेगी साड़ी 7बजे साथ बज़ की तीस मिनट एक साथ अगर हम देखेंगे कब निकलेगी तो साड़ी साथ बज़े लेकिन जब तक यह दूसरी वाले ट्रेन भी निकलेगी नहीं यहां से अपोजिट डिरेक्शन में तब तक यह चली होगी 90 किलोमेटर इसने अल्रेडी डिस्टनस का और करी होग होनी चाहिए डिस्टनस पता होनी चाहिए अगर डिस्टनस यहां पर कुछ होगी सब्सक्राइब होगी तो हम करेंगी एक्स डिवाइड़ बए यह टोटल डिस्टनस है डिवाइड़ बए इन दोनों जैने के रिलेटुज सिपीड़ को हम एड़ करेगी क्या करेगी एड़ करेगी 60 पुलस 75 75 इस तरी किसी इसका अंसर होगा लेकिन डिस्टनस यहां पर गिवन नहीं है तो फंडा इसका यह है क्वेशन को सालो करें चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको कुछ मिसीली नंस पैट और उन पर क्वेश्टनस बताओगा अब तक के लिए मुझे दीज़े इजाज़त बाई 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 टेक केर अल्लाहाफिज और मेहनत करते रहें